हाई फ्रेंडिस वेलके अजैनल फैक्ट कनिशा तो दोस्तो तोलषी पूझा के दस चमतकारी ग़ाब जिनके बारे में नहीं जानते होंगे आप जीहा दोस्तो साथ ही वो मंत्र जो करता है जिसका जब करता है उसकी हर मनोकामना पूरी होती है जी हाँ दोस्तों दोस्तों हिंदु धर में तुलसी को विशेश मत्व दिया गया है तुलसी को हरिवल्ला भी कहते है क्योंकि ये विश्णुजी का बहुती प्रिय है कहते हैं कि जीज घर में तूलसी की नेमनुसर पूजा की जाती है उन्हें जल अरपीद किया जाता है वहां कभी दरिदरता नहीं आती है महालक्षिमी की उसपर घर में अवश्यक रुपा बनी रहती है चलिए जानते दोस्तों तूलसी पूजा के दस चमतकारी लाब तो दोस्तों ये जानने से पहले मेरी चैनल को सब्सक्राइब अवश्यकरे बेल आइकोन प्रेस करके आल बटन पर क्लिक चरूर करे तो चलो शुरुबात करते हैं वीडियो से तो दोस्तों तूलसी एक नैचिरियल एर फ्यूरिफायर भी है जो वायू प्रदूशन को करम करता है और ऑक्सिजन को बनाय रखने में मदद करता है इसे मक्खी मचर कीडे बागते है यह एंटी एक्सिडन्ट भी है जिया दोस्तों और एमिनोटी बढ़ाने के साथ साथ वायरल इंपेक्शन से भी बचाता है दोस्तों आज हम आपको तूलसी के वोचमतकरी लाब बताएंगे जिने आप जानके बहुती चरूरी है तो दोस्तों नमबर एक तूलसी का रोज सेवन करने से विक्ति का शरीर चंद्रायन वरतों के फल के समान पवित्रता प्राप्त कर लेता है नमबर दो घर में तूलसी का पौदा लगाने से घर में पवित्रता आती है और नकारात्म कूर्चा तूर भागती है नमबर तीन तुलसी का पूजा मंत्र ओम नमो भगवते वासू देवाय नमो का जब करने से सुख सम्रूती के योग बनते है और सारी मनो कामनाय पूरी होती है तो दोस्तों ये जब अवश्य करें नमबर तुलसी के पत्ते डाल कर रस्नान करने से किसी तीर्थ पर रस्नान करने जैसा फल प्राप्त होता है वो सबी यदनों में बैटने का अधिकारी होता है तो दोस्तों नमबर पाच अगर घर में कल और अशान्ती रहती है तो तुलसी को अपने अंगर में जरूर लगाए और नियमित जल दे दोस्तो इससे आपके घर में शान्ती वास करेगी यानि कि महालक्षमिक क्रिपा अवश्य बरसेगी नमबर चे महालक्षमिक क्रिपा पाने के लिए तुलसी की हर रोच पूजा करे जीहा दोस्तो नियमित दिया अवश्य लगाए दोस्तो शाम को दिया लगाने से मालक्षमी की प्राप्ती अवश्य होती है नमबर साथ दाई के साथ चीनी और तुलसी के पत्तों का सेवन करना शूब माना जाता है नमबर आठ इसके अलबा तुलसी का सेवन करने वाले पर देवी देवता की क्रिपा बनी रहती है दोस्तो नमबर नव दाई के साथ तुलसी का सेवन करने से कई साहरे आईरुवेदिक लाब होते है इससे तनाव दूर होता है और शरीर उर्जावान मैसूस करता है दोस्तो नमबर दस तुलसी से वास्तु दोश दूर होता है तो दोस्तो इस तरह दस लाव होते है तुलसी की पूजा करने से दोस्तो यदि आप तुलसी की पूजा नहीं करते है नियमित रूप से तो दोस्तो रोज हर रोज नियमित रूप से पूजा एवं जल अवश्य डाले और शाम के समय तुलसी के पास दिया लगाना ना भूले इससे अखंड़ महालक्षमी की प्राप्ती होती है। तो दोस्तो इस तरह तुलसी की पुजा करने से दस प्रकार की लाप आपको मिल सकते है। दोस्तो आपको वीडियो कैसे लगा अच्छा लगा हो। तो लाइक शुरार कमेंट्स जरूर कीजेगा और कमेंट्स में जय स्री महालक्षमी नम आवशे लिकेगा। ताने मात।